हेलो एवरीवन, देन आपका फर्स्ट नंबर का क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सा कृत्रिम बहुलक नहीं है। तो इन चारों ऑप्शन से में से बताना है, ऑप्शन से में से बताना है हमें कि कौन सा जो है वो कृत्रिम बहुलक के श्रेणी में नहीं आता। तो जो सेलोफोन होता है वो आपका कृत्रिम कृत्रिम बहुलक की श्रेणी में नहीं आता है। तो ऑप्शन डी राइट आंसर हो जाएगा पहले क्वेश्चन का। उसके बाद सेकंड नंबर का क्वेश्चन है कि हेमेटाइट से लोहे का निर्माण, लोहे के निर्माण में चूने का पत्थर कार्य करता है, किस रूप में कार्य करता है? तो गालक के रूप में आपका कार्य करता है चूने का पत्थर। उसके बाद थर्ड नंबर का क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सा ताप सुनम्य प्लास्टिक है। इनमें से बताना है कौन सा ताप जो है वो सुनम्य प्लास्टिक है। तो पॉलीस्टाइरीन जो है वो आपका सुनम्य प्लास्टिक है। देन चौथे नंबर का क्वेश्चन है कि क्रोमियम का परमाणु क्रमांक 24 है, इसका इलेक्ट्रॉनिक विन्यास क्या क्या होगा? तो 2, 8, 13 और 1 इसका इलेक्ट्रॉनिक विन्यास होगा और क्रोमियम का, तो ये भी याद रखना आप। उसके बाद पाँचवें नंबर का क्वेश्चन है कि कठोर जल से कपड़े अच्छे तरीके से साफ नहीं हो पाते क्योंकि, तो कठोर जल यानी जो डी टू ओ होता है, भारी जल, कठोर जल कह सकते हैं उसे, तो कठोर जल से कपड़े अच्छे तरीके से साफ नहीं हो पाते क्योंकि आपका जो हो जाएगा साबुन धूल के कणों पर जुड़ने के बजाय लवणों के साथ अभिक्रिया करके स्कम का निर्माण कर देते हैं। तो यही वजह है कि आपका जो कठोर जल है डी टू ओ भारी जल है, उसे कपड़े अच्छे तरीके से साफ नहीं हो पाते हैं। उसके बाद आपका छाछठ नंबर का क्वेश्चन हो जाएगा, छाछठ नहीं आपके छठे नंबर का क्वेश्चन हो जाएगा कि एक तत्व एम का परमाणु क्रमांक 26 है, इस तत्व की एम थ्री पॉजिटिव अवस्था में एम कोष में कितने इलेक्ट्रॉन उपस्थित होंगे? तो इनमें आपका कितने इलेक्ट्रॉन उपस्थित हो सकते हैं मैक्सिमम, तो वो आपके हो जाएंगे 13 इलेक्ट्रॉन जो हैं वो उपस्थित होंगे। उसके बाद सातवें नंबर का क्वेश्चन है कि एम एन टू पॉजिटिव का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास हमें करना है, तो एम एन टू पॉजिटिव का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास होगा ए आर थ्री डी का three D five four S zero. अभी आगे जो ए आर लगा रहता है, आगे ये नियॉन लगा है, इसका मतलब क्या होता है? तो यानी जब हम आर्गन का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास करेंगे तो एम एन का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास करेंगे तो इसमें आगे वाले पार्ट है तो इतने तक तो सेम ही रहेंगे, इसीलिए यहाँ पे उस तत्व का नाम लिख दिया जाता है, उस एलिमेंट का नाम लिख दिया जाता है। उसके बाद इसमें जो बदलाव हैं, इसमें जो बदलाव हुए हैं वही लिख देंगे बस, हम उतना करने की ज़रूरत नहीं है। तो अभी जो ऑप्शन है वो बहुत बड़े बड़े हो जाते, तो यहाँ पे आपका छोटे में ये लिखा जाता है कि इसका मतलब ये होता है कि इतने तक तो इनका जो है दोनों का सेम है यहाँ तक, उसके बाद आगे जो है वो दो स्टेप पे हम आगे बढ़ चुके हैं, तो यहाँ तक तो सेम है, इसलिए ए आर यानी इतना इलेक्ट्रॉनिक विन्यास ऑर्गन के समान आपका मैग्नीज का होगा। उसके बाद three D five four S zero इनका हो जाएगा। देन आपका आठवां नंबर का क्वेश्चन है कि एक क्षारीय बफर विलयन निम्न के विलयनों को मिलाने पर बनता है। तो एक क्षारीय बफर विलयन जो है निम्न के विलयनों को मिलाने पर बनता है, किसको मिलाने पर? N H four O H plus N H four C L को मिला देते हैं तो आपका एक बफर विलयन तैयार हो जाता है। उसके बाद नाइन्थ नंबर का क्वेश्चन आएगा, आ, आ रहा है इसमें कि रक्त में रक्त कोशिकाएं नहीं सिकुड़ती क्योंकि रक्त है समपरासारी होता है। तो आपके जो रक्त हैं उसमें जो रक्त की कोशिकाएं वो आपस में सिकुड़ती नहीं, क्यों नहीं सिकुड़ती? क्योंकि रक्त एक समपरासारी होता है। उसके बाद टेंथ नंबर का क्वेश्चन है कि वर्ग में नीचे जाने पर परमाणु आकार बढ़ता है क्योंकि इलेक्ट्रॉनों की संख्या जो है लगातार वो घटती जाती है। जब ऊपर से नीचे आते हैं हम, या नीचे वर्ग में नीचे जाने, ऊपर से नीचे जब आते हैं तो परमाणु का आकार लगातार बढ़ता जाता है। किस वजह से? क्योंकि इलेक्ट्रॉनों की संख्या जो उसमें कम होती जाती है लगातार। उसके बाद ग्यारह नंबर का क्वेश्चन है कि जब आवर्त सारणी में हम किसी वर्ग में नीचे की ओर जाते हैं तो आयतन विभव में कमी का कारण क्या होता है? तो परमाणुवीय आकार का जो बढ़ना होता है वही आपका आयतन विभव या आयनन विभव की कमी का कारण है। उसके बाद बारह नंबर का क्वेश्चन है कि आवर्त सारणी में परमाणु क्रमांक अड़तीस वाला तत्व उपस्थित होगा, तो अड़तीस वाला तत्व कहाँ पर उपस्थित होगा? सेकंड ए समूह तथा पांचवें आवर्त में आपका वो उपस्थित होगा। उसके बाद आपका तेरह नंबर का क्वेश्चन है कि अस्थायी कठोरता दूर करने के लिए कौन सी विधि प्रयोग में लाई जाती है? तो अस्थायी कठोरता दूर करने के लिए हम उस चीज़ को उबालेंगे तो उसमें अस्थायी कठोरता जो है वो दूर हो जाएगी। उसके बाद चौदह नंबर का क्वेश्चन है कि सफ़ेद लेड यानी सफ़ेद सीसा आपका किसे कहा जाता है? तो two P B C O three into P B O H का होल ट्वाइस जिसे क्या कहा जाता है? सफ़ेद लेड के नाम से या सफ़ेद सीसे के नाम से हम जानते हैं। तो ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। उसके बाद पंद्रह नंबर का क्वेश्चन है कि फफोलेदार कॉपर यानी फफोलेदार कॉपर किसे कहा जाता है? तो फफोलेदार कॉपर हम कहते हैं किसे? एक परसेंट अशुद्धि युक्त कॉपर को हम क्या कहा जाता है? यानी आपका कॉपर हो एकदम प्योर शुद्ध हो, उसमें सिर्फ एक परसेंट की अशुद्धि हो तो उसे हम किस फफोलेदार कॉपर के नाम से जानते हैं। उसके बाद सोलह नंबर का क्वेश्चन हो, हो जाएगा क्या कि अर्जेंटाइट अयस्क को घोलने के लिए निम्न में किसका प्रयोग किया जाता है? तो अर्जेंटाइट अयस्क जो घोलने के लिए निम्न में से हम एन ए और सी एन का उपयोग करते हैं, सोडियम साइनाइड कह सकते हो उसे। उसके बाद सत्रह नंबर का क्वेश्चन है कि एक गैस फूलों का रंग अपचयन द्वारा तथा दूसरी गैस ऑक्सीकरण द्वारा उड़ा देती है, और गैसें कौन कौन सी क्रमशः हैं? तो एस ओ टू तथा आपकी सी एल टू यानी सल्फर डाइऑक्साइड और क्लोरीन जो गैसें हैं वो फूलों का रंग जो अपचयन द्वारा सल्फर डाइऑक्साइड उसका कलर उड़ा देती है, और जब ऑक्सीकरण करती है क्लोरीन तो क्लोरीन उसका रंग उड़ा देती है। उसके बाद अठारह नंबर का क्वेश्चन है कि बिटुमिन कोयले में कार्बन की मात्रा कितने परसेंटेज है? तो बिटुमिन कोयले में यानी बिटुमिन कोई कोयला है, कोई नाम का कोयला है, उसमें जो कार्बन की मात्रा होती है आपका अस्सी परसेंट मात्रा होती है। उसके बाद उन्नीस नंबर का क्वेश्चन है कि निम्नलिखित ईंधनों में से किसका कैलोरिक मान सर्वाधिक होगा? तो हाइड्रोजन गैस का जो कैलोरिक मान है वो सर्वाधिक होता है। उसके बाद लास्ट क्वेश्चन ट्वेंटी नंबर, बीसवें नंबर का क्वेश्चन है कि जब सोडियम एसीटेट सोडा लाइम के साथ अभिक्रिया करता है तो बनता है, तो क्या बनाता है? तो आपको मीथेन तैयार करता है। और पीछे मतलब मतलब कि पिछले प्रैक्टिस सेट में करवा चुका हूँ मैं क्वेश्चन। तो जब सोडियम एसीटेट जो है सोडा लाइम के साथ अपक्रिया करता है तो क्या बनाता है, तो मीथेन गैस आपकी बनाता है, मीथेन गैस प्रोड्यूस करता है। तो कैसी लगी आपको ये वीडियो बताइएगा हमें कमेंट सेक्शन में। एंड मैं आपका फिजिक्स का, वो फिजिक्स नहीं, इंग्लिश का BSF radio operator English के और रेडियो मैकेनिक दोनों के लिए इंग्लिश का जो सेक्शन आता है और जीके जीएस का सेक्शन आता है वो मैं करवाने की सोच रहा हूँ। तो अगर करवाऊँ या ना करवाऊँ कमेंट सेक्शन में आप बताइए, clear. So thanks for watching this video.